नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। स्वागत है आप सबका। और आज हम तीन मुद्दे आपके सामने लेकर आ रहे हैं। मुद्दा नंबर एक, अतीक़ अहमद की हत्या, सत्यपाल मलिक के दावों पर मीडिया की चुप्पी और भारतीय जनता पार्टी का शर्मनाक किरदार। मुद्दा नंबर दो, राहुल गांधी की दो साल की सजा बरकरार, क्या भारतीय जनता पार्टी विपक्ष को खत्म कर देना चाहती है? और मुद्दा नंबर तीन, bilkis bano पर सुप्रीम कोर्ट के सख्त तेवर। शुरुआत हम करना चाहेंगे अतीक़ अहमद और सत्यपाल मलिक मामले से। अतीक़ अहमद की इस अंदाज में हत्या की गई कि साहब कोई वेब सीरीज भी उसकी कल्पना ना कर सके, मगर उससे ठीक एक दो दिन पहले से वायरल हो रहा था सत्यपाल मलिक का इंटरव्यू, जिसमें उन्होंने पुलवामा पर कुछ सनसनीखेज दावे किए थे। गोदी मीडिया ने उस पर कोई चर्चा ही नहीं की, चर्चा तो चलिए दूर की बात है, उसकी आलोचना भी नहीं की, क्योंकि आलोचना करते तभी तो चर्चा करनी पड़ती। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत हम करना चाहेंगे उर्मिलेश जी से।
मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मीडिया का भी इसमें पहलू आपने जोड़ा है, कि पूरी हमारी समाज व्यवस्था, पूरे हमारे राजनीतिक तंत्र और मीडिया तंत्र का भी ये पूरा जो ये जो जो तीनों आपने एस्पेक्ट उठाए हैं, तीनों से उसका एक भयावह टेरिफिक चेहरा उजागर होता है। मैं तो कम से कम यही देख रहा हूँ।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए अभी सारे एक बात बिल्कुल साफ दिखाई दे रही है कि दरअसल यह अतीक की हत्या नहीं, जिस तरह से इसे प्लान किया गया वह लोकतंत्र की हत्या है और उसका लाइव कवरेज किया गया। और इसके बाद जिस तरह से उनकी पत्नी शाइस्ता का नाम कॉरपोरेट मीडिया बार-बार ले रहा है, मुख्तार अंसारी की बात कर रहा है, और वहीं देश हित में जो खुलासा हुआ उस पर चुप्पी है, सांप सूंघ गया है, वह बता रहा है कि किन स्थितियों में हमारा लोकतंत्र पहुँचा हुआ है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
भाषा, अक्सर हम ये कहते हैं कि जो फिल्मों में या वेब सीरीज में दिखाया जाता है वो असल जिंदगी का नाट्य रूपांतरण है, और कई बार असल जिंदगी को बढ़ा चढ़ा कर जो है वो पेश किया गया है हमारी वेब सीरीज में। मगर मैं कहना चाहता हूं, मिर्जापुर आपने देखा होगा अमेजॉन प्राइम पर, क्या आपने मिर्जापुर में भी ये सब होते देखा जिस तरह से अतीक़ अहमद की हत्या की गई? बड़ा प्रश्न यह है कि सत्यपाल मलिक का इंटरव्यू वायरल होता है और फिर यह हो जाता है, और यूपी पुलिस के किरदार पर ढेरों किरदार।
शर्मनाक और सनसनीखेज, ये दोनों शब्द इसमें शामिल होते हैं। तो चलिए इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। भाषा मदर ऑफ डेमोक्रेसी हम खुद को कहते हैं, ठीक है। अब जी ट्वेंटी का सम्मेलन होने वाला है और जी ट्वेंटी का सम्मेलन हो रहा है। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ साथ मुख्यमंत्री आदित्यनाथ अपनी छवि बदलना चाहते हैं, मगर साहब जो हो रहा है, पुलिस का जो पूरा किरदार इसमें दिखाई देता है, कितना शर्मनाक है। पहली बात, आपको लाने की जरूरत नहीं थी अतीक़ अहमद को, अस्पताल खुद कह रहा है हम आ सकते थे, उन्हें लाया गया। हमने सब वो वीडियो देखा, गोलीबारी होती है, पुलिस कैसे भागती है, और इसके बाद तीनों को किस प्यार से सहेज के, मेरा नन्ना मुन्ना कोई पप्पू है, उसको इस तरह से सहेज के रखा जाता है।
जी, क्योंकि देखिए आपने कहा ना कि इसमें योगी जी का भी चेहरा है, तो मैं कह रही हूँ कि योगी जी के नज़रों में जो डेमोक्रेसी है, मदर ऑफ डेमोक्रेसी यही है, क्योंकि इसकी क्रोनोलॉजी वहां से शुरू होती है जब वह विधानसभा में खड़े होकर बोलते हैं कि इस माफिया को हम मिट्टी में मिला देंगे, शब्द ये मुख्यमंत्री के हैं।
क्या मजाक चल रहा है यहां पर? हम्म
और उसके बाद जिस तरह से होता है कि जब उनको साबरमती से यहां लाया जा रहा है, तब भी मीडिया लगातार देख रहा है कि किसी तरह से उनको एक गाड़ी पलटने का, गाड़ी पलटने के बारे में खुद योगी जी कहते हैं कि गाड़ी पलट भी सकती है एक इंटरव्यू में, और हंसते हुए कहते हैं लोग लोग ताली बजा रहे।
हम्म और हंसते हुए कोई महान बात कर रहे हैं, एक संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति है।
अतीक उनके बेटे का जब एनकाउंटर होता है, उसके बाद वो एनकाउंटर करने वाली टीम को बधाई देते हैं।
हम्म
यानी आप देखिए कि ये सारा मिनट टू मिनट का हिसाब है, ये एक ऐसी स्क्रिप्ट है जो पहले से लिखी गई है।
हम्म
और मीडिया का जो किरदार है इसमें जरूर हमें चर्चा करनी चाहिए कि मीडिया किस तरह से बता रहा है कि क्या अपने शूटर को खुद ही बुलाया था।
हम्म
मतलब मैं तो ये देखकर दंग रह गई।
हम्म भाषा मैं उसकी बात करूंगा, उसकी मैं अलग से बात करूंगा।
और एक चीज और अहम है जो आप बार बार कह रहे हैं, मुझे लगता है कि वो जो सिरे से गायब हुआ सत्यपाल मलिक का खुलासा, जो लोकतंत्र पर बात कर रहा है, देश के हित में खुलासा है, जो 40 लोगों की बात कर रहा है, 40 भारतीय नागरिक सैनिक जो मारे गए उनकी बात कर रहा है, वो पूरी तरह से गायब हो जाता है।
हाँ। हम्म हम्म जी। हम्म
सिर्फ और सिर्फ वेब सीरीज का लाइव टेलीकास्ट चलता रहता है।
उर्मिलेश, एक बात बताइए, जाहिर सी बात है कई लोग ये कह रहे हैं कि इससे भारतीय जनता पार्टी को फायदा मिलेगा, इनका जो कोर वोट बैंक है वो भी बहुत खुश है, अरे देखिए घर में घुस के मारा, ठीक मारा, सर्जिकल स्ट्राइक, ये सारी बातें हो रही हैं। मगर एक दूसरा पहलू भी है कि अगर आप चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य बने जहां पर लोग आके इन्वेस्ट करें, तो जाहिर सी बात है ये तस्वीर लोगों में विश्वास नहीं पैदा करता, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर तो बिल्कुल भी नहीं है। बड़ा प्रश्न ये कि क्या ये एक किस्म का एक दोधारी तलवार है मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के लिए, या सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक फायदा इसमें उन्हें दिख रहा है?
देखिए, मैं समझता हूं कि इसका कोई फ़ायदा नहीं। अगर समझती है भारतीय जनता पार्टी कि उसको फ़ायदा होने जा रहा है <clears throat> वो सोचे एक चुनाव जीत सकती है, दो चुनाव जीत सकती है, लेकिन देश का कितना नुकसान हो रहा है, उस प्रदेश का कितना नुकसान हो रहा है, समाज का कितना नुकसान हो रहा है, और वहाँ रहने वाले लोगों और आगे की जो पीढ़ियाँ होंगी उनका कितना नुकसान हो रहा है।
हम्म। हम्म। उनकी मानसिकता।
आप आप लोगों को अपराधग्रस्त बना रहे हैं, आप लोगों को आपराधिक मनोवृत्ति का बना रहे हैं, आप लोगों को घृणा से, घृणा और नफरत से एक तरह से उनको बिल्कुल आप आप हैबिचुअल बना रहे हैं कि लोग नफरती हों, लोग जो है घृणा से घृणा ना करें।
हम्म। हाँ। उर्मिलेश जी, मैं एक सेकंड के लिए रोक रहा हूँ, मैं यहाँ इंटरवीन कर रहा हूँ। देखिए, वो तीन लोग जो हैं जिन्होंने हत्या की, कुछ लोग उसे अपना हीरो मान रहे हैं। ये तीन लोग कौन हैं? ड्रग एडिक्ट हैं, क्रिमिनल इतिहास है, एक पर पॉक्सो का केस है। हिंदू महासभा ने कहा कि हम उन्हें डिफेंड करेंगे। ये कितना बड़ा दुर्भाग्य है इस समाज का कि वो जो आपराधिक सोच के तीन लड़के हैं उन्हें कुछ लोग हीरो बनाने में लगे हुए हैं।
नहीं, मुझे देखिए देखिए जिन लोगों ने कहा कि हम उनको डिफेंड करेंगे, मुझे कोई उस पर आश्चर्य नहीं है, वो निश्चय ही करेंगे।
हाँ।
और बहुत सारे लोग ऐसे भी उसको उन लोगों को डिफेंड करेंगे, पैसा रुपया भी देंगे जिनके नाम खुलेआम नहीं आ रहे हैं और बहुत बड़ी ताकत होंगे, बहुत बड़े लोग होंगे, उसमें मुझे कोई नहीं।
हम्म।
मेरा ये कहना है कि उत्तर प्रदेश का एक एक दौर था जब उत्तर प्रदेश, मैं उत्तर प्रदेश से आता हूँ, ईस्टर्न यूपी से, तो एक दौर था जब ईस्टर्न यूपी में या सेंट्रल यूपी में भी, वेस्टर्न यूपी में भी कोशिशें लगातार बेहतर की जा रही थी कि एजुकेशन का ठीक ठाक माम, मामला हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
लैंड रिफॉर्म्स की कोशिश भी चौधरी चरण सिंह के ज़माने में हुई थी, चकबंदी वगैरह की व्यवस्था की गई थी, इरिगेशन की व्यवस्था की गई थी।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है।
उत्तर प्रदेश का पिछड़ा रहना, उत्तर प्रदेश का आर्थिक रूप से और मानसिक रूप से पिछड़ा होना पूरे भारत के लिए पिछड़ेपन की गारंटी है।
हम्म। बिल्कुल। भाषा, हाँ ठीक है, त्वरित त्वरित, हाँ।
ए, एक सेकंड, एक सेकंड मैं कंक्लूड कर लूं। तो आज की तारीख में जिस उत्तर प्रदेश को नेताओं ने आगे ले जाने की कोशिश करी, पीछे के नेताओं ने, आज उस प्रदेश को बिल्कुल उल्टी दिशा में ले जाया जा रहा है।
हम्म। चलिए, भाषा, भाषा, मैं आपने मीडिया का जिक्र किया था और मैंने आपको रोका था इस वक्त क्योंकि मैं उस पर अलग से चर्चा करना चाहता हूं। मीडिया का जो हमने कवरेज देखा है, तेरा क्या होगा शाइस्ता, हम्म? उसके बाद अब अतीक के बाद मुख्तार अंसारी का नंबर, सबसे शॉकिंग, गुड्डू मुस्लिम और शाइस्ता जो फरार हैं अभी, एक न्यूज चैनल ने यह तक बता दिया कि दोनों के बीच में चक्कर चल रहा है।
मुख्तार अंसारी के नंबर। हम्म।
मतलब आप जितनी हदों को पार कर सकते थे, नीचता, I am sorry मैं शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं मगर मुझे करना पड़ रहा है। वो व्यक्ति दुर्दांत था, उसका एक आपराधिक इतिहास था, मगर जो भूख, जो हवस मैं इस न्यूज चैनल में देख रहा हूं वो वाकई शॉकिंग है। सारी हदों को इन्होंने पार कर दिया है।
देखिए, मैं बहुत कहना चाहूँगी और मुझे लगता है कि कई लोग आ, हो सकता है ऐसे असहमत भी हों मेरे जो शब्द हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि उनको खून का चस्का लग गया है।
हम्म
वो खून और खून, हत्याएं और हत्याएं, क्योंकि इससे उनको लगता है उनकी टीआरपी बढ़ेगी, लाइव कवरेज होगा।
हम्म हम्म
तो ये जो इस तरह से शाइस्ता का नाम लेकर पूरा चेहरा मोहरा सारी लोकेशन के बारे में बात करके, मुख्तार अंसारी के बारे में बात करके, तो ये जो खून का चस्का लगा है उनको, और जिस तरह से उनको लग गया कि ये दानव मिल गया है जिस पे आप जितना तीर चलाएंगे उतना आपके वोट देखने वाले लोग बढ़ जाएँगे, व्यूअरशिप बढ़ जाएगी।
नहीं चलिए मान लिया वो दानव है, नहीं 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 मैं मैं वही कह रहा हूँ, नहीं मैं मैं ये कह रहा हूँ, वो मान लिया वो दानव है, मान लिया वो दानव है, मगर जिन तीन लोगों को तुम हीरो बना रहे हो वो ड्रग एडिक्ट्स हैं, पॉक्सो के केसेस में फंसे हुए हैं।
और सिर्फ नहीं नहीं नहीं, मैं क्यों दानव, नहीं मैं कह रही हूँ क्यों दानव है, मैं कह रही हूँ हम बात कर रहे हैं। हम्म हाँ नहीं नहीं, और इससे इससे भी बड़ी बात देखिए, जो उन्होंने कहा कि क्यों किया, उन्होंने कहा कि हमने इसलिए किया क्योंकि इससे हम मशहूर हो जाएँगे, इससे हमारा भविष्य सुरक्षित हो जाएगा।
हम्म
तब मुझे तुरंत याद आया दिल्ली में गोली मारो वाला जो पूरा नारा चला था, वहां से एक आदमी मुख्यमंत्री बन गए, केंद्रीय मंत्री बन गए।
हम्म हाँ
तो ये जो सारा सीन है कि आप इस तरह से हिंसक उग्र बनते हैं तो आपकी पॉलिटिकल लाइन क्लियर होती है, प्रज्ञा ठाकुर सांसद बनती हैं। तो ये जो एक पूरी क्रोनोलॉजी नीचे तक बैठा रखी है, दरअसल ये हिंदू नौजवानों के भविष्य को बर्बाद करने वाली है, अपराधी बनाने की बात है।
बिल्कुल। उर्मिलेश जी, हाँ बिल्कुल, हाँ।
और आप देखिए हथियार ना कहां से इतने हथियार आ रहे हैं।
हाँ। हाँ।
ठीक अगले दिन तकरीबन यही घटना होती है जालौन में, जहां पे दो लोग आते हैं और गोली मार देते हैं एक लड़की को, बिल्कुल उसी अंदाज में।
वैसे मैं स्पष्ट कर दूं, अपने दर्शकों को बता दूं कि वो जो तीन युवक थे उनके पास टर्किश पिस्तौलें थीं, हर पिस्तौल की कीमत सात लाख रुपए। यह साजिश इसलिए गहरी है क्योंकि आपके पास 21 लाख के हथियार, आपने अरुण मौर्य का घर देखा होगा, उनमें से एक हत्यारा, आपने लवलेश तिवारी को देखा होगा। ये तमाम लोग जो हैं गरीब परिवारों से आते हैं, उनके मां-बाप, बिल्कुल आप देखिए रोजगार देने के नाम पर मानसिक तौर पर आप क्या बना रहे हैं।
भीषण बेरोजगारी है, भीषण बेरोजगारी है उनके घरों में, कोई काम करने वाला नहीं है।
कुछ लोग आप में से अतीक को दुर्दांत मानते हैं, मैं भी दुर्दांत मानता हूं, मैं भी मानता हूं इस आदमी का इतिहास है जो अपने आप में शॉकिंग है। मुझे भी शॉकिंग लगता है कि जिस तरह से समाजवादी पार्टी ने इस व्यक्ति का साथ दिया, जिस तरह से पांच बार विधायक और एक बार सांसद मिला, ये करारा तमाचा इस देश के की राजनीति पर। मगर मगर जो विकल्प आप पेश कर रहे हैं अपनी राजनीति के जरिए वो तो बहुत शॉकिंग है।
देखिए अभी सर, आ, मैं इलाहाबाद से पढ़ा हूँ और जिस समय वहाँ स्टूडेंट था वो समय अतीक़ अहमद शुरुआत कर रहा था।
हम्म। हम्म।
अतीक निश्चित रूप से एक अपराधी मानसिकता के थे और मानसिकता उसी तरह की थी, बिल्कुल बर्बर, पैसा कमाना, लूटना, खसोट करना।
हम्म।
हमारा ये कहना है कि अपराधी को आप अपराध से नहीं मार सकते ना, आप स्वयं व्यवस्था अगर अपराध करेगी तो ये तो अपराध खत्म नहीं करना हुआ।
हम्म बिल्कुल।
आपराधिक जो तंत्र है, जो आपराधिक लोग हैं, उनके साथ न्याय की जो व्यवस्था है, जो कोर्ट कचहरी है, जो आपका इन्वेस्टिगेशन है, उस
और फिर कहां गया मदर ऑफ डेमोक्रेसी का दावा?
एग्जैक्टली, तो उससे तो उसके जरिए अगर आप निपटते हैं तो आप व्यवस्था की मदद करते हैं, व्यवस्था को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं।
हम्म।
दूसरी बात, अतीक़ अहमद को आपने कहा कि ये सबसे खूंखार है, मैं कहता हूं कि सौ माफिया ऐसे हैं उत्तर प्रदेश में, और नाम सबका छप गया है अखबारों
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म हम्म।
कई वेबसाइटों पर घूम रहा है। Hundreds of mafias and gangsters in Uttar Pradesh जो कि अतीक अहमद से कम नहीं है, उसमें से पाँच छः तो अतीक से भी बड़े हैं, लेकिन वे सभी के सभी मौजूदा तंत्र जो है उत्तर प्रदेश में काबिज, उसके बहुत ही चहेते हैं।
हम्म।
कोई एमएलसी हो गया है, कोई एमएलसी था और कोई बनने की प्रतीक्षा में है। तो ऐसे ये कितना बड़ा फसाद आपका है, कितना बड़ा झूठ है।
हम्म। हाँ।
मेरा ये कहना है कि
मैं मैं एक और चीज़ एक एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ मैं मैं एक चीज़ और कहना चाहता हूँ मैं दो नाम लेना चाहूँगा।
खाली एक चीज़ हम्म।
धनंजय सिंह का अपना इतिहास है। जनता दल नीतीश कुमार की जनता दल में उन्हें महासचिव बनाया गया था नंबर एक। नंबर दो हम ये ना भूलें कि आनंद मोहन के लिए नीतीश सरकार ने कानून बदल दिया। वो आनंद मोहन जिस पर आरोप था कृष्णैया एक नौकरशाह कृष्णैया की जो है भीड़ के ज़रिए हत्या करवाने का कानून बदल दिया उन्होंने। तो सिर्फ़ भारतीय जनता पार्टी नहीं आप देखिए।
देखिए मैं अभी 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 सर मैं खाली ये नहीं कह रही मैं दूसरी बात यहाँ कहना चाह रही हूँ कि सिर्फ़ अपराध का मामला नहीं अपराध की अगर होड़ लगाने लग जाएँगे हम यहाँ पे लिस्ट बहुत लंबी है हमारे पास तड़ीपार लोग भी हैं जो बहुत केंद्रीय मंत्री हैं इस समय देश की सुरक्षा का काम है उनके पास।
हम्म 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 हम्म। नहीं पत्रकारिता में भी तिहाड़ शिरोमणि है बहुत से।
सवाल तिहा, तिहाड़ शिरों में मेरा मानना दूसरा है अभी तक भारत में कानून का राज है।
हम्म हम्म
कानून का राज मतलब एक प्रक्रिया है जो फॉलो होनी है और वो सिर्फ़ सबके लिए होनी है। जो बाबा साहब ने उस समय कहा कि सबके पास एक अधिकार है वोट का, साथ ही साथ कहा कि एक ही प्रक्रिया है कानून की, चाहे वो अभिसार शर्मा करें, भाषा करें, उर्मिलेश करें या कोई भी करे।
हम्म।
अगर मुसलमान करता है तो उसके लिए आप बुलडोजर और उसके लिए आप तमाम, मैं खुल के कह रही हूँ, ये वेंडेटा की politics है, ये कानून के राज को खत्म करके, ध्वस्त करके, इसलिए मैंने कहा ये लोकतंत्र की हत्या है कि आप लाइव कवरेज कर रहे हैं और उसके लिए सारी प्लानिंग हो रही है।
ठीक है ठीक है। हाँ।
बहुत बड़ा सवाल जो मीडिया को पूछना चाहिए था अभिसार, कैसे मीडिया पहुँचा वहाँ रात में नौ बजे?
हम्म
किसने बताया कि ये लोग पहुँच रहे थे?
हम्म
क्यों आ, उसको रात में ले जाया गया? जिस आदमी को आपने सुरक्षा वजह से अपने बेटे के जनाजे में शामिल नहीं होने दिया, किस फीडबैक के तहत उसको अस्पताल ले जाया गया और आपका लोकल इंटेलिजेंस क्या कर रहा था?
हम्म। चलिए। इसी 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 विषय का एक और पहलू जिसका हम ज़िक्र कर रहे हैं वो है सत्यपाल मलिक का। देखिए वैसे तो इस मीडिया का क्या काम है भाषा और उर्मिलेश? इस मीडिया का यही काम है कि जो इस सरकार के आलोचक हैं उन्हें खलनायक बनाया जाए एंटी नेशनल बनाया जाए। मगर सत्यपाल मलिक इनके लिए इतना बड़ा धर्म संकट थे उसका चर्चा उसकी चर्चा भी नहीं की। क्यों चर्चा नहीं की? चर्चा इसलिए नहीं की क्योंकि वो जानते हैं उसकी चर्चा होती आप उसकी आलोचना भी करते तो मुँह बाहे खड़े थे इंटेलिजेंस फेलियर के ढेरों प्रमाण वो सामने आते वो आपके मुँह पर मारे जाते। मीडिया की चुप्पी देखिए कैसी शॉकिंग थी इस पर।
देखिए अभिसार, आप ये ध्यान रखें कि जब से पुलवामा कांड हुआ, आप उसके बाद चुनाव हुआ, उसका नतीजा सबने देखा।
हम्म
पुलवामा कांड पर कभी भी मीडिया में गंभीर चर्चा ही नहीं की गई।
नहीं, नेवर, इंटेलिजेंस फेलियर पे कभी नहीं हुई है।
लोगों ने चर्चा की, सोशल मीडिया ने चर्चा की, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया बिल्कुल भागता रहा पुलवामा से। और पुलवामा शुरू से लोगों को रहस्य में लगता था। कई लोगों ने खुल के ये बातें कही, लेकिन क्या मजाल की मीडिया में कभी पुलवामा पर चर्चा हो। मैं कहता हूं कि करगिल वार के समय भी बहुत सारे सवाल उठे थे, फिर भी करगिल पर चर्चा हुई उस समय, वाजपेयी सरकार के समय।
हम्म हम्म।
करगिल के बाद भी करगिल पर चर्चा हुई कि जॉर्ज फर्नांडिस की गलती थी कि उनकी गलती थी, अगर गडेरिया न होते वहां हमारे, तो
और किसी ने किसी को एंटी नेशनल नहीं बताया।
और बाद में, और बाद में कफन घोटाले पर भी चर्चा हुई।
यस चर्चा हुई, लेकिन क्या मजाल की पुलवामा पर चर्चा हो।
हम्म
ये अपने आप में एक रहस्य इस देश का है कि मीडिया पुलवामा पर घिघी क्यों उसकी बंध जाती है।
हम्म
और ये इस बार भी हुआ है। और मैं समझता हूं कि चूंकि सत्यपाल मलिक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठे सज्जन हैं, उस समय कश्मीर में थे, और उन्होंने जो बात कह दी, जो इंटरव्यू में उन्होंने रिवील किए हैं बहुत सारी चीज़ें, और माफ़ कीजिएगा जो चीज़ें रिवील किए हैं वो वही मैं कह रहा हूं कि इनफॉर्मली बहुत सारे लोग बोलते रहे हैं, लेकिन उन्होंने कॉन्क्रीट बहुत सारे ठोस पहलू उभार कर सामने लाए।
हम्म हम्म
मैं कहता हूं कि क्यों नहीं डिस्कशन इस पर होना चाहिए, लेकिन जैसे ही पुलवामा का मसला आता है, एक तरफ खामोशी और दूसरी तरफ उत्तर
हम्म
और इसमें
प्रदेश में यह कांड।
हाँ हाँ हाँ।
देखिए अभिसार, मुझे लगता है एक और बहुत अहम चीज है कि मीडिया को क्यों सांप सूंघा।
हम्म
ये हम आप नहीं कह रहे हैं, ये सत्यपाल मलिक कह रहे हैं, जो मोदी जी के बहुत विश्वसनीय व्यक्ति रहे हैं।
हम्म।
नहीं, बीजेपी में वो थे, बीजेपी में थे वो,
ये भी आप ध्यान दीजिए। नहीं नहीं नहीं, बाकी
हैं हैं भी शायद।
हाँ हाँ,
बीजे नहीं नहीं, मैं कह रही हूँ
हाँ उन्हें
नहीं अब नहीं है,
दूसरी बात,
पार्ट
अब नहीं है शायद।
नहीं नहीं, मैं दूसरी बात कह रही हूँ। वो राज्यपाल बनाए गए, और राज्यपाल भी छोटे मोटे राज्य के नहीं बनाए गए, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल बनाए गए, यानी वो कोटरी में थे, भरोसेमंद व्यक्ति थे, क्योंकि ऐसे ही राज्यपाल मोदी जी नहीं बनाती मोदी जी की सरकार।
हम्म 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 हम्म।
यानी इंटरनल व्यक्ति बता रहा है कि किस तरह से घोटाला हुआ, किस तरह से देश की सुरक्षा के साथ समझौता हुआ। वो राम माधव का नाम ले रहे हैं, साथ ही साथ वो अंबानी का भी नाम ले रहे हैं।
ठीक है। हम्म हम्म।
तो सारी चीजें कोई बाहरी व्यक्ति नहीं कह रहा, अगर कोई बाहर का व्यक्ति कह रहा होता
नहीं नहीं, और उसमें सुरक्षा का मसला भी सारा है।
हाँ हाँ हाँ।
हमारे जवानों के लिए अगर हेलीकॉप्टर नहीं जा सकता,
तो
हाँ।
जहाज नहीं भेजा जा सकता, जिसको रिवील कर रहा है हमारा गवर्नर, ये ज्यादा बड़ा मामला है।
और और मैं एक भी बात बता दूँ सर। नहीं नहीं, अब मैं एक और चीज बता दूँ, सिर्फ सत्यपाल मलिक ने नहीं कहा है, जनरल शंकर रॉय चौधरी जो आर्मी प्रमुख थे 1994 से 1996 के बीच, उन्होंने भी इस बात को दोहराया।
हाँ, यस चौधरी,
क्या करेगा ये मीडिया, उन्हें एंटी नेशनल बताएगा क्या?
एग्जैक्टली।
मतलब शर्म आनी चाहिए इस मीडिया को इस मुद्दे पर किस तरह से खामोश बना रहा।
नहीं, सत्यपाल मलिक को तो एंटी नेशनल बताना मुश्किल है, क्योंकि राज्यपाल तो मोदी सरकार ने बनाया।
हाँ।
मैं ये कह रही हूँ सबसे बड़ा धर्म सरकार संकट जो मीडिया के सामने है कि बाकी लोगों पे तो निशाना कर सकता है, लेकिन जो उनका व्यक्ति है जिसे राज्यपाल बनाया आपने, वो भी इतने अहम 370 वाली पूरी प्रक्रिया थी जब चल रही थी, इसका मतलब है इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट बीजेपी की उजागर हुई, इसलिए इस पे तो लीपापोती उनको करनी करनी है।
हम्म। ठीक है। हम्म। चलिए अब हम रुक कर, नहीं नहीं हो गया।
अब इसे समाजवादियों,
अब हम रुक करना चाहेंगे अपने दूसरे मुद्दे का और दूसरे अहम मुद्दे का।
गुजरात की सेशंस कोर्ट ने राहुल गांधी की दो साल की सजा जो है वो बहाल रखी है, यानी कि उनकी सांसदी जो है बहाल नहीं हो पाएगी। और ये ना भूलें कि जिस तरह से विपक्ष के तमाम लोगों पर निशाना साधा जा रहा है, यह सवाल पूछना लाजमी है कि क्या 2024 से पहले तमाम विपक्ष के नेता जेल में होंगे? क्या है इस मुद्दे का पंच? बताएँ भाषा।
अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि एक तस्वीर साफ है, 2024 तक राहुल गांधी को चारों तरफ से भाजपा घेरेगी। सूरत से शुरुआत हुई है और इस क्रम में राहुल गांधी जी ने कहा, वो बहुत अहम है कि ऐसा लगता है कि न्याय प्रणाली भी मोदी और अमित शाह जी को देखकर फैसला सुना रही है। ये बहुत अहम ऑब्जर्वेशन है जिस पर हम सबको ध्यान देना जरूरी है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा यह पंच है कि यह भारतीय जनता पार्टी की बौखलाहट की अति है। यह बौखलाहट जो अहंकार के तौर पर भी दिखाई देता है, जिस तरह से आप विपक्ष पर निशाना साध रहे हैं। कहने को आप विपक्ष को जेल में डाल दोगे, मगर इसकी एक राजनीतिक कीमत होगी। राहुल को आप राजनीतिक शहीद बना दोगे, नंबर एक। नंबर दो, वो अहंकार तमाम जगहों पर दिखाई दे रहा है। कर्नाटक में देखिए साहब, खुलेआम मंच पर खड़े होकर जेपी नड्डा कहते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि मोदी जी का आशीर्वाद मिलता रहे तो वोट दीजिए। ऐसे कौन बात करता है? सूडान में भारतीय फंसे हुए हैं, सिद्धरमैया अपील करते हैं, तो किस अजीब और गरीब अंदाज में देश के विदेश मंत्री जवाब देते हैं कि इस पर राजनीति मत कीजिए, मैं आपके बयान से स्तब्ध हूँ। यह बौखलाहट दिखाई दे रही है और वही बौखलाहट जो है प्रतिबिंबित होती है इन तमाम चीजों के जरिए। बताइए उर्मिलेश जी, क्या है इस मुद्दे का पॉइंट?
देखिए, मुझे लगता है कि जो विपक्ष के लोग लड़ने वाले होंगे, जो इस व्यवस्था को, मौजूदा तंत्र को चुनौती देंगे, उनको 2024 से पहले ही, इलेक्शन के काफ़ी पहले, उनको बुरी तरह फंसाया जाएगा। राहुल गांधी पर खास नज़र है कि कैसे इनको चुनाव में एकदम निष्क्रिय कर दिया जाए। मुझे ताजुब नहीं अगर इनको गिरफ्तार कराने की भी कोशिश हो जाए। इनको हो सकता है कि चुनाव न लड़ने का एक तरह से कुछ प्रावधान कर दिया जाए। और दूसरी बात कि मैं कहता हूँ कि न केवल केंद्र के नेता बल्कि राज्यों के भी जितने नेता लड़ाकू किस्म के हैं, उनको जरूर उनको फंसाया जाएगा। और जो डरने वाले हैं थोड़े और लड़ने वाले नहीं हैं, उनको पटाया जाएगा।
तो एक तरह से जो मैं आपसे सवाल पूछने वाला था, आपका भी वही पंच रहा, मगर मैं आपसे जानना चाहता हूँ दावेदार कौन है गिरफ्तारी के? मेरे जो दावेदार हैं, राहुल गांधी, तेजस्वी यादव, अरविंद केजरीवाल, उद्धव ठाकरे का मैं नाम लेना चाहता था मगर उनकी तो खैर पार्टी ही बर्बाद कर दी है। तो एक तरह से कहा जा सकता है ये चार पाँच ऐसे राजनेता और उर्मिलेश जी जिन पर इनकी रहमो करम होने वाला है, और मुझे ऐसा लग रहा है कम से कम तीन कैंडिडेट्स हैं गिरफ्तारी के।
देखिए, मैं इसीलिए कह रहा था, आपने बिल्कुल सही नाम लिए और उसमें और नाम जोड़े जा सकते हैं।
हम्म।
उसमें कर्नाटक के लोगों के जोड़े जा सकते हैं नाम, अगर उनकी सरकार वहाँ बन गई, कल्पना कीजिए कि सरकार बन गई तो उनमें भी कुछ लोगों को गिरफ्तार किया जा सकता है।
हम्म।
इसके अलावा तेलंगाना में गिरफ्तारियाँ की जा सकती हैं।
हम्म।
और अगर बंगाल में
हम्म।
शरद पवार जी और अजित पवार जी की लाइन पर चीज़ें नहीं चली तो हाँ महाराष्ट्र की लाइन पर चीज़ें नहीं चली बंगाल में
महाराष्ट्र। हाँ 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 हाँ।
बंगाल में।
तो बंगाल में भी कुछ लोगों को गिरफ्तार किया जा सकता है।
बिल्कुल।
तो मेरा यह कहना है कि ऐसी स्थिति में एक बहुत बड़ा ऑपरेशन 2024 से पहले इस देश में चलने वाला है, विपक्ष से कैसे निपटें।
अब भाषा भाषा में एक बात बताइए, ये जो तमाम चीजें हो रही हैं, चलिए हम एक तरह से इस पर आम सहमति में दिख रहे हैं कि किसी ना किसी बड़े राजनेता की गिरफ्तारी होगी, मगर मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या ये राहुल गांधी को ऐसा राजनीतिक शहीद बना देगी जिससे उनका कद इतना बढ़ जाएगा कि वो ज्यादा खतरनाक साबित होगा बीजेपी के लिए, या बीजेपी इसमें कोई फायदा देख रही है इस दमन में, इस, इस, इस कोशिश में जिसमें वो लगातार अटैक कर रही है विपक्ष पे?
देखिए, मैं कहूँगी, क्योंकि देखिए क्योंकि देखिए अभी तो मुझे लगता है कि मोदी सरकार इस ट्रैक पे चल दी है, उसकी ट्रेन इसी राह पे चल रही है कि विपक्ष को कुचलना है, खत्म करना है, विपक्ष नहीं चाहिए 2024 से पहले।
हम्म।
और इस क्रम में उसने राहुल गांधी को निर्विवाद एक बड़े लीडर के तौर पर जो भारत जोड़ो यात्रा से जो क्रम शुरू हुआ उस पर मुहर लगा दी, जिस तरह से उन्होंने निशाने पर लिया।
हम्म।
उनका मन है कि इसको चक्रव्यूह में घेर के एक अभिमन्यु की तरह शहीद कर दें ताकि आगे मामला ना बढ़ पाए।
हम्म।
और इसी में यहीं पर डू और डाई यानी करो और मरो पर पहुँचा हुआ है विपक्ष, क्योंकि हमें लगातार दिखाई दे रहा है, चाहे वो जातिगत जनगणना का मामला हो, चाहे केंद्रीय एजेंसियों की दबिश का मामला हो, देश में जितनी ब्रॉडर विपक्ष है वो तकरीबन सहमत है।
हम्म।
और मैं उर्मिलेश जी की बात में एक चीज जोड़ूँगी, ऑपरेशन करेंगे नहीं, ऑपरेशन चल रहा है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि चाहे मुकुल राय की वापसी हो, दिल्ली आते हैं और सारा ड्रामा होता है, हमें महाराष्ट्र दिखाई दे रहा है, तेलंगाना निगाह में रहना चाहिए।
हम्म।
तो यानी ये ऑपरेशन लोटस पूरे देश में अलग-अलग ढंग से चल रहा है, एग्जीक्यूट हो रहा है विपक्ष पर दबिश के लिहाज से।
उर्मिलेश जी, देखिए, भारतीय राजनीति पर अगर हम निगाह डालें तो हर बार किसी पर अत्याचार किया गया हो, जनता की सहानुभूति इससे आ जाती है। अब इंदिरा जी ने बेशक 1975 में आपातकाल लगाया था, मगर जब उन पर केसेस हुए, तमाम चीजें, तो जनता की सहानुभूति उनके साथ जुड़ी। मगर मोदी सरकार ने, या जो 2014 की बात की बीजेपी है, उसने एक ऐसा वोट बैंक पैदा किया जो विपक्ष के रौंदे जाने को लेकर जश्न मनाता है। क्या यही वजह है कि तमाम लक्ष्मण रेखाओं को पार करती बीजेपी दिखाई देती है?
आपका सवाल बहुत बड़ा सवाल है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि देखिए पहले जब कभी किसी नेता पर उत्पीड़न होता था वो हीरो बन जाता था, जनता उसके पक्ष में एकदम चली जाती थी, बिल्कुल भावनात्मक उमा, उबा, उबाल सा आ जाता था लोगों में।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
अभी वो उतना नहीं हो रहा है, किसी भी प्रदेश में आप जाकर देखो ज़्यादातर, और देश में भी।
हम्म।
इसकी वजह दो है।
हम्म।
एक तो आरएसएस का जो प्रचार तंत्र है वो उस दौर के मुकाबले आज का जो है वो बहुत ज़बरदस्त है।
हम्म।
अफवाहबाजी में बहुत सारे और भी संगठन लगे रहते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि केवल एक कोई दो, बहुत सारे लोग तरह तरह की अफवाहें उड़ाते हैं, तरह तरह की सूचनाएं देते हैं गांव-गांव से लेकर कस्बे कस्बे तक। और दूसरा जो है टीवीपुरम, ये जो टीवीपुरम है इससे बड़ा अफवाह तो कोई अफवाहबाज तो कोई संगठन ही नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ये गांव में, घर में, कस्बे में, बेडरूम में घुसा हुआ है और बेडरूम में लोगों को बता रहा है, उनके अगर झोपड़ा है कहीं, किसी का खपरेल है, उस घर में भी जाकर बता रहा है कि कौन सही है, कौन गलत है, कौन पापी है, कौन धार्मिक है, कौन महान है, कौन राक्षस है, इस तरह की बातें बता रहा है ये टेलीविजन।
हम्म।
तो ये जो टेलीविजन की ताकत है, देखिए टेलीविजन जब आया था लोगों ने समझा कि ये ज्ञान का कितना बड़ा, सूचना का कितना बड़ा ये जरिया बनेगा।
हम्म। हम्म।
आज वही टेलीविजन यानी टीवीपुरम अज्ञान का और और झूठी सूचना का, झूठा झूठे समाचारों का सबसे बड़ा तंत्र बन गया है। तो इसी के कारण से, नहीं तो आज की तारीख में, हालांकि मेरा ये निजी आकलन है, मैं इस बारे में कई लोगों से पूछा भी, अनजाने लोगों से, सड़क चलते लोगों से जब मैं ट्रेवल करता हूं तो, कि राहुल गांधी पर जो उत्पीड़न चल रहा है इस समय, निश्चित रूप से राहुल गांधी की इमेज लोगों में बढ़ी है।
हम्म। ठीक है। हम्म हम्म।
एक सेकेंड, मैं कंक्लूड कर रहा हूं।
हाँ।
और दूसरी एक और बात है कि राहुल गांधी ने जो राजनीति का रास्ता अपनाया है अपना, वो अतीत में किसी कांग्रेसी बड़े नेता ने नहीं अपनाया था, इंक्लूडिंग उनकी मां और उनकी दादी, किसी ने नहीं।
हम्म।
और वो है सबाल्टर्न समूहों को मोबिलाइज करना, वो है ऐसे सवालों को लेना जिस पर मोदी को घेर रहे हैं।
हम्म।
जाति जनगणना के सवाल पर मोदी जी के पास क्या है कहने को, बीजेपी के पास क्या कहना है।
हम्म।
50% रिजर्वेशन दे रहे हैं अपने संगठन में, SC ST से लेकर के और ओबीसी तक, ओबीसी मंत्रालय बना रहे हैं।
ठीक है। हम्म हम्म।
अब ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी का जो तथाकथित ओबीसी एजेंडा है वो थुर हो गया है बिल्कुल।
हम्म।
देखिए जी।
भाषा भाषा एक बात बताइए, देखिए ये सब तो ठीक है, राहुल गांधी की छवि तमाम चीजें, मगर क्या ये कहना सही नहीं होगा कि विपक्ष का एक बहुत बड़ा तबका जो है वो बहुत स्वार्थी है, वो सिर्फ और सिर्फ इस मुद्दे पर अपना फायदा देखता है। मसलन अगर मैं सिर्फ तीन मिसाल दूं, केसीआर हूं, अखिलेश यादव हूं, ममता बनर्जी हूं, ये लोग इतने उग्र अंदाज से अभी भी सामने नहीं उभर कर आए हैं जिस अंदाज में केजरीवाल सामने हैं, राहुल सामने, तेजस्वी सामने। हालांकि केजरीवाल पर भी जब गाज गिरी तब जाकर वो वो जो है अग्रेसिव हुए, मगर बाकी लोगों के जो है किरदार पर एक बड़ा सा प्रश्न चिन्ह बना हुआ है।
जी। तब जाके आए। हम्म। शरद पवार।
शरद पवार अडानी से मिल रहे हैं, उनके अजीत पवार जो 40 विधायकों की उन्होंने दस्तखत ले लिए थे, जाने वाले थे, वो तो खबर लीक हो गई तो मामला वहां पर रुक गया।
जी जी जी। सूची हाँ। जी, या टाइमिंग सूट नहीं कर रहा होगा।
हाँ, टाइमिंग सूट नहीं कर रहा होगा।
तो ये बात सही है अभिसार। और इसके साथ साथ देखिए, एक तो ये मुद्दा है ही, और मुझे लगता है उसमें भी जो ऑपरेशन लोटस की हम बात कर रहे हैं या जो भाजपा विपक्ष को विपक्षहीन भारत चाहती है, लोकतंत्र चाहती है, वो हम सब जानते हैं। केसीआर अब तो बोल रहे हैं, बेटी पर सीधे सीधे के कविता पर मामला आया है, सीबीआई ईडी सब चल रहा है मामला, तो उनको बोलना पड़ रहा है।
हम्म। हम्म।
ममता चारों तरफ से घेर ली गई हैं, हम सब जानते हैं कि किस तरह से घेर ली गई हैं, कब वो बात करती हैं, कब मुकुल राय इधर आते हैं, वो सारी डील चल रही है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इससे भी जो बड़ी बात है जिसका जिक्र लगातार हम करते रहे हैं कि एक जो मतदाताओं का सॉफ्टवेयर चेंज किया है, और खास तौर से वो लोग जो हर एनकाउंटर पर, हर बुलडोजर पर ताली बजाते हैं, वाहवाही करते हैं और कहते हैं हाँ ऐसा होना चाहिए, जो मेजॉरिटी में होकर सोचते हैं कि हम पर शासन दूसरे का हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये जो एक नफरती ब्रिगेड इन्होंने तैयार की है बड़े पैमाने पर नीचे तक, और देखिए जैसे जैसे चुनाव आ रहा है आप देखेंगे कि नफरती ब्रिगेड बहुत तेज फैल गई है चारों तरफ देश में एक ही ढंग से, रामनवमी से लेकर अभी तक।
ठीक है। ठीक है।
यानी उनको भी डर है कि बुनियादी मुद्दों पर अगर बात होगी तो भाजपा के पास देने के लिए, ऑफर करने के लिए कुछ नहीं है। तो ये एक बहुत अहम बात है।
चलिए चलिए, ठीक है। अब हम रुक करेंगे इंडिया की बात के तीसरे मुद्दे का, और वो तीसरा मुद्दा क्या है? याद कीजिए, bilkis bano का मुद्दा सुप्रीम कोर्ट पहुँचता है और सुप्रीम कोर्ट ने बहुत तल्ख तेवर अपनाए। उनके तल्ख तेवरों से सरकार के नुमाइंदे, गुजरात सरकार के नुमाइंदे बौखला गए थे। सुप्रीम कोर्ट ये, सुप्रीम कोर्ट को यह तक कहना पड़ा कि आज bilkis bano के साथ हुआ है, कल किसी के साथ हो सकता है। क्या इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे हम भाषा से।
अभिसार, जो फैसला आया है मुझे लगता है कि तकरीबन सबको अंदाजा था फैसला यही आएगा। उसमें हैरानी बस ये थी कि उन्होंने ढाई बजे कहा कि सारे लोग जो आरोपी हैं वो वहां पर मौजूद हों, और शायद उसकी बड़ी वजह थी कि उसके बाद का जो सेलिब्रेशन था वो जो कैमरे में कैद हुआ वो सब दुनिया के सामने आना चाहिए था कि भारतीय लोकतंत्र की स्थिति ये है, अदालत कैसे ऑपरेट कर रही है, सिर्फ गुजरात ही नहीं बाकी जगहों पर। शायद ये सबसे बड़ी चुनौती है जो सुप्रीम कोर्ट जिसका जवाब दे रहा है, बात कर रहा है, लेकिन फैसले में तब्दीली नहीं हो रही अभी भी। अभिसार, आपका क्या पंच है अभिसार इस पर?
देखिए, हम इसकी न्यायिक प्रक्रिया पे बात कर सकते हैं, हम तमाम चीजों की बात कर सकते हैं कि अदालत ने इस सबूत पर गौर किया, इस पर नहीं किया, बाबू बजरंगी ने गुप्त कैमरे में क्या कहा नहीं कहा, वो एक अलग मुद्दा है। मगर ये आईना हमारे समाज को दिखा रहा है कि भारतीय समाज अंदर से किस कदर जहरीला हो गया है कि जय श्री राम के नारे लगाए जा रहे थे जब नरोटी में तमाम आरोपी बरी हुए। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, जय श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम है राम, न्याय संगत है राम, और बावजूद इसके इस तरह की हरकतें हो रही थी। धर्म को बदनाम करने के अलावा ये कुछ नहीं है, उसके अलावा कुछ नहीं। उर्मिलेश जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मैं समझता हूँ कि गुजरात में और दूसरे स्टेट्स में भी कई जगह देखा जा रहा है कि न्याय की प्रक्रिया पर आम लोगों के बीच भी सवाल उठ रहे हैं। आज ज़रूरत इस बात की है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट इन चीज़ों पर जो देश के न्यायविद हैं सब गंभीरतापूर्वक विचार करें कि जनता में न्याय की जो विश्वसनीयता है, उसकी जो इज्जत है, वो कैसे अक्षुण्ण रहे, कैसे वो सुरक्षित रहे।
भाषा मैंने देखा था जैसे ये फैसला आया तो भाजपा का जो प्रचार तंत्र है उनका एक प्रोपेगेंडा शुरू हो गया। उन्होंने कहा देखो जयपुर ब्लास्ट हुए, उसमें पांचों के पांचों बरी हो गए, उसके बारे में तो तुमने नहीं कहा कि अधूरा इंसाफ। भाई जयपुर ब्लास्ट में अदालत ने, पुलिस ने किस तरह से सबूत प्लांट किए थे उस पर उन्होंने सवाल उठाए, पूरी प्रक्रिया पर सवाल उठाए। मगर सबसे बड़ा प्रश्न, जो वो आरोपी थे उनके लिए किसी ने रैलियां नहीं निकाली।
धन्यवाद।
जिस तरह से बिल्किस के 11 गुनाहगारों की रिहाई पर उनमें से एक, मैं नहीं भूला हूं, शैलेश भट्ट को एक भाजपा का सांसद और विधायक सम्मानित कर रहा था, जिस तरह से नरोडा में से संस्कारी ब्राह्मण का था, जिस तरह से नरोडा में से एक जो गुनाहगार था, आरोपी था, उसकी बेटी को टिकट दिया गया था, यह थोड़ा ना किया गया था उन आरोपियों के साथ जो यहां पर किया गया
संस्कारी ब्राह्मण कहा था,
भाई,
था।
क्योंकि देखिए मुझे लगता है
लिंचिंग करने वालों को रामगढ़ में मिठाइयां खिलाई गई, माला
हाँ।
मिठाइयाँ नहीं, मुझे लगता है देखिए अब ये दूसरा फेज है
पहनाया गया।
हम्म।
जिस मानवता की और इंसानियत की हम बात कर रहे हैं। अगर आप ये सारी तस्वीरें देखिए तो आपको लगता है कि वो कहीं मौजूद नहीं है समाज में, और समाज में बड़े पैमाने पर इन तमाम लोगों को, क्योंकि ये जो फैसला आया है इसमें दो किरदार बहुत अहम हैं। आपने बाबू बजरंगी की बात की, माया कोडनानी, उनके बारे में भी जो स्टिंग ऑपरेशन जो तहलका ने कुछ छापा था कुछ नहीं छापा था, उसमें भी वो बातें सामने आई थी कि किस तरह से सारी चीजों को अंजाम दिया गया।
हम्म। हम्म।
आज की तारीख में 2002 पर जिस तरह से कानूनी प्रक्रिया के जरिए व्हाइट वॉश हो रहा है, मुझे हैरानी नहीं होगी कि अगले 10 साल में अगर इनकी सरकार रहती है तो लोग कहेंगे कि कोई मरा ही नहीं, गुजरात में 2002 में कुछ हुआ ही नहीं।
हम्म।
इस दिशा में जब हम बढ़ गए हैं, ये बहुत ही शर्मनाक और आपराधिक है, क्योंकि जिस तरह से 11 लोग भारतीय नागरिक थे, वे कोई और नहीं थे, अड़ोस पड़ोस से आए लोग नहीं थे, 11 भारतीय नागरिकों को जिंदा जलाया गया था और उस पर जो फैसला आया है, और शायद इसी कॉन्ट्रास्ट में बिल्किस को देखने का मामला है, क्योंकि बिल्किस पे आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट के पसीने छूट रहे हैं भाई।
हम्म। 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 हम्म।
केंद्र कह रहा नहीं जी हम तो आपको फाइल नहीं देंगे, हमने क्यों रिलीज किया हम ये नहीं बताएंगे।
हम्म।
तो ये जो नूरा कुश्ती है ये बहुत बता रही है कि मुझे नहीं, मुझे तो याद आ नहीं, मुझे तो याद आ रहा था कि इजराइल वाला मामला हो रहा है, जैसे इजराइल में है कि आप सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं कर सकता है, सब केंद्र सरकार करेगी, उसी दिशा में भारत में सुप्रीम कोर्ट की जो परेशानी है, जो गुस्सा है, जो शब्द हैं, वो बता रहा है कि अब सुप्रीम कोर्ट पर भी पूरा निशाना, इसीलिए मोदी सरकार और मोदी सरकार के कानून मंत्री लगातार जो निशाने पे लिए हुए हैं वो इसीलिए लिए हैं क्योंकि उन्हें लग रहा है सिर्फ उनकी डिक्टेशन ली जाए।
और सुप्रीम कोर्ट गुस्सा हो रही है कि भाई आप हमारी बात क्यों नहीं सुन रहे bilkis bano मामले में? हम्म। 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 उर्मिलेश जी, ऐसे में देखिए मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहां रही, क्योंकि डेमोक्रेसी में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि माइनॉरिटीज के लिए कानून का रवैया अलग होता है, दूसरों के लिए अलग। और सबसे शॉकिंग बात जो न्यायिक प्रक्रिया से भी ऊंची है कि राजनीति जिस तरह से इन लोगों को शह देती है। भूल जाइए गुजरात, आप देखिए अगर आप राम रहीम, बलात्कारी राम रहीम की भी बात करें, जिस तरह से उन्हें परोल मिलता है, बिल्किस, कुलदीप सिंह सेंगर, और सबसे शॉकिंग बात, ये जो बिल्किस के 11 गुनाहगार थे उन्हें अब तक 1000 घंटे का परोल मिल गया है।
कुलदीप सेंगर?
देखिए अभिसार, आप लोग चूँकि सुप्रीम कोर्ट और सरकार के बीच में जो एक कसमकस है उसको आपने नूरा कुश्ती कहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखो, मैं नूरा कुश्ती नहीं कहूँगा।
हम्म।
क्यों नहीं कहूँगा? क्योंकि न्याय तंत्र का, अमर सेन की बहुत मशहूर किताब है जस्टिस और न्याय पर, इसको लेकर। तो दुनिया में जितने लोगों ने इस विषय पर काम किया है सबने माना है आइडिया ऑफ जस्टिस कि भाई किसी भी समाज में जो न्याय है वो सही तभी होगा जब जनता यानी जो समाज है वह सही दिशा में सोचे। अगर पूरे समाज की स्थितियां इतनी खराब हो जाती हैं कि लोग बुरा ही सोचने लगते हैं, लोग नफरत, घृणा और सांप्रदायिकता, कास्टिज्म, दरिद्रता का एक तरह से वैभव गान नहीं, न्याय
नहीं नहीं, मगर वो जो सोच है, नहीं उर्मिलेश जी, वो सोच जो है, नहीं, वो सोच जो है वो आपने खुद कहा एक प्रचार तंत्र जो चल रहा है पिछले 8-9 सालों से, उसी सोच का परिणाम दिखाई देता है। जन, देखिए सरकार जनता को तो हांका जा सकता है, सरकार और प्रचार तंत्र उन्हें जिस तरह से जो दिशा देगा वही तो दिखाई देगा।
और चेक बैलेंस
नहीं
और सिस्टम में चेक बैलेंसेस भी हैं जो
हाँ
नहीं, मैं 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 जो कह रहा
हमारे सिस्टम में।
हाँ।
हूँ, मैं जो कह रहा हूँ जरा सुनने का कष्ट करें। देखिए, न्याय तंत्र जो है वह एक लोकतांत्रिक समाज में, जब हम ये नहीं कह रहे हैं कि न्यायतंत्र बहुत अच्छा काम कर रहा है, बिल्कुल निराशाजनक है, बहुत खराब स्थितियां हैं, लेकिन मेरा ये कहना है कि अगर समाज में डेमोक्रेटिक फोर्सेस, ह्यूमन राइट्स के पक्ष की फोर्सेस, पारदर्शिता के पक्ष की फोर्सेस, अगर उनका वजन बढ़ेगा तो न्याय तंत्र को भी ताकत मिलेगी।
हम्म।
अब न्यायतंत्र में किस तरह के लोग चुने जा रहे हैं, कैसे लोग वहां पर बैठाए जा रहे हैं, आप ये भी तो देखिए।
हम्म। हम्म।
तो जब आपके समाज में ट्रांसपेरेंसी नहीं है,
जैसे हाल ही के एक अदालत के केस में अमित शाह के वकील जज थे,
आ, मैं मैं
जी जी जी।
मैं उसका वैसे फैसले से कोई लेना देना नहीं है, मैं स्पष्ट कर दूं।
किसी का नाम नहीं ले रहा हूं, हाँ, मैं मैं नाम नहीं ले रहा हूं, मैं ऑब्जेक्टिविटी अगर किसी व्यक्ति की देखनी है, निष्पक्षता देखनी है, तो आपको प्रक्रिया भी देखनी पड़ेगी।
हाँ
कहीं ना कहीं हमारे समाज में प्रॉब्लम चल रही है और जब तक समाज सही दिशा में नहीं जाएगा हमें सही न्याय भी नहीं मिलेगा। और न्याय तंत्र में बैठे हुए दो चार लोग बहुत अच्छा करेंगे, लेकिन अगर बहुत सारे लोग नहीं अच्छा करेंगे तो आप न्याय तंत्र से क्या हासिल करेंगे, आप सोच लीजिए। तो आई
भाषा, हाँ हाँ भाषा अंत में क्या ये कहना सही होगा कि देखिए 2024 में अगर ये सोच, ये निजाम, ये सत्ता पलट भी जाती है तो आप और हम, जो बात यहां उर्मिलेश जी कह रहे हैं उसी को मैं आगे बढ़ा रहा हूं कि आप और हम जिस समाज में जी रहे हैं इस समाज को सुधरने में कई दशक लग जाएंगे।
जी जी। देखिए, मुझे लगता है कि एक
we need
हाँ
एक एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल फैसला, मजबूत पॉलिटिकल फैसला सोशल मूवमेंट के साथ होगा, तभी इस तरह की जो नफरत ऊपर से लेकर नीचे और नीचे से लेकर ऊपर तक गई है उसे तब्दीली ला सकते हैं।
reforms also.
लेकिन मुझे इस बात में आज भी भरोसा है कि अगर पॉलिटिकल पावर चाहे, और ये कुछ स्टेट्स ने दिखाया है, तो मेजर चेंजेस हो सकते हैं, ये इम्पॉसिबल नहीं है।
जी। हम्म।
अगर इस तरह का निज़ाम है जो नफरती निज़ाम जब फैला सकता है नफरत, तो अगर आप अमन फैलाना चाहें तो ऐसा नहीं है कि अमन के टेकर्स नहीं हैं, अभी भी अमन के टेकर्स हैं।
हम्म। चलिए ठीक है। और आप जनता से मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूं कि आपको यह समझना पड़ेगा कि आप अपने अंदर कितनी नफरत भरेंगे, आपका खुद का कितना कोटा है, आपको यह सोचना पड़ेगा कि आप अपनी नसों में कितना जहर प्रभावित करेंगे, क्योंकि इसका नुकसान आपको है, आपके आने वाली पीढ़ियों को, आपके बच्चों को है, आपके परिवार को है, जो ये जहर आप रोज शाम को बैठ के प्राइम टाइम में देखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया उर्मिलेश जी और भाषा आपका। इंडिया की बात में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।